ने बुधवार को पूर्व एपीआई सचिन वझे को स्पेशल कोर्ट में पेश किया। जांच एजेंसी की मांग पर कोर्ट ने वझे की कस्टडी 9 अप्रैल तक बढ़ा दी है। पेशी के दौरान सचिन वझे ने अदालत के सामने लिखित बयान पेश किया। ये बयान उसने एनआईए की कस्टडी के दौरान दिया था। इसमें वझे ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के साथ परिवहन मंत्री अनिल परब पर भी अवैध वसूली के लिए कहने का आरोप लगाया है। वझे ने यह भी कहा कि वसूली कांड की पूरी जानकारी अनिल देशमुख के पीए को थी। सचिन वझे ने अपने बयान में कहा कि एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने उनकी बहाली का विरोध किया था। वे चाहते थे कि वझे की बहाली रद्द कर दी जाए। सचिन वझे ने एनआईए को दिए बयान में कहा, मैंने 6 जून 2020 को दोबारा ड्यूटी ज्वाइन की थी और मेरी ज्वाइनिंग से शरद पवार खुश नहीं थे। उन्होंने मुझे दोबारा सस्पेंड करने को कहा। ये बात अनिल देशमुख ने उन्हें बताई थी। शरद पवार को मनाने के लिए उन्होंने मुझसे दो करोड़ रुपए भी मांगे थे, जबकि इतनी बड़ी रकम देना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। वही गृह मंत्री ने मुझे इस रकम को बाद में चुकाने को कहा। इसके बाद मेरी पोस्टिंग मुंबई के क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट में हुई। वझे ने मंत्री अनिल परब पर आरोप लगाते हुए कहा कि अक्टूबर 2020 में अनिल देशमुख ने मुझे सह्याद्री गेस्ट हाउस में बुलाया। हालाँकि उससे पहले भी जुलाई अगस्त 2020 में महाराष्ट्र के मंत्री अनिल परब ने मुझे अपने सरकारी बंगले पर बुलाया था। इसी सप्ताह डीसीपी पद पोस्टिंग को लेकर इंटरनल ऑर्डर भी दिए गए थे। वझे ने यह भी बताया कि मीटिंग के दौरान अनिल परब ने मुझसे कहा, एसबीयूटी कंप्लेंट पर ध्यान दो, जो कि एक प्रिलिमिनरी स्टेज पर थी। साथ ही मुझे बोला गया कि मैं एसबीयूटी के ट्रस्टी से इंक्वायरी बंद करने के लिए सौदेबाजी करूं और इसके लिए 50 करोड़ की रकम की डिमांड करूं, लेकिन मैंने ऐसा करने से मना कर दिया क्योंकि मैं किसी को भी नहीं जानता था और इस इंक्वायरी से भी मेरा कोई लेना देना नहीं था। वहीं अनिल परब के साथ हुई एक और मुलाकात पर वझे ने कहा, गत जनवरी 2020 में मंत्री अनिल परब ने दोबारा मुझे अपने सरकारी बंगले पर बुलाया और बीएमसी में लिस्टेड फ्रॉडुलेंट कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ जांच की कमान संभालने को कहा। मंत्री अनिल परब ने इस तरह की 50 लिस्टेड कंपनियों में से हर कंपनी से 2 करोड़ रुपए लेने के लिए कहा, क्योंकि एक शिकायत पर इन कंपनियों के खिलाफ जांच चल रही थी जो शुरुआती दौर में थी। उसने बताया कि जनवरी 2021 में गृह मंत्री अनिल देशमुख ने मुझे अपने सरकारी बंगले पर बुलाया, तब उनका पीए कुंदन भी वहां मौजूद था। इसी समय मुझसे मुंबई में 1650 पब बार मौजूद होने और उनसे हर महीने 3 लाख रुपए के कलेक्शन की बात कही गई। इस पर मैंने गृह मंत्री अनिल देशमुख से कहा कि शहर में 1650 बार नहीं, सिर्फ 200 बार हैं। वझे ने बताया कि मैंने गृह मंत्री को इस तरह बार से पैसा इकट्ठा करने से भी मना कर दिया था, क्योंकि मैंने उन्हें बताया था कि ये मेरी क्षमता से बाहर की बात है। तब गृह मंत्री के पीए ने मुझे कहा था कि अगर मैं अपनी जॉब और पोस्ट को बचाना चाहता हूं तो जो गृह मंत्री कह रहे हैं वही करो।
पत्र के आखिर में वझे ने बताया कि इसके बाद ये बात मैंने तत्कालीन कमिश्नर परमबीर सिंह को बता दी थी और ये भी कहा था कि मैं भविष्य में मुझे किसी कंट्रोवर्सी में फंसा दिया जाएगा। इसके बाद तत्कालीन कमिश्नर परमबीर सिंह ने मुझे किसी भी अवैध वसूली में शामिल होने से मना कर दिया था। वझे ने लिखा, जज साहब, मैं ये बातें आपके सामने इसलिए ला रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि मुझे न्याय मिले। सचिन वझे के इस खुलासे के बाद पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के साथ परिवहन मंत्री अनिल परब की भी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। भाजपा को फिर से महाराष्ट्र सरकार को घेरने का मौका मिल गया है। वझे का ये बयान मुंबई के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह के देशमुख पर लगाए 100 करोड़ की वसूली के आरोप की पुष्टि करते हैं। इस मामले की जांच के लिए सीबीआई की टीम मुंबई पहुंच चुकी है। माना जा रहा है कि कुछ घंटे में वह सचिन वझे से पूछताछ कर सकती है। वझे के खुलासे के बाद अब सीबीआई की रडार पर मंत्री अनिल परब भी आ चुके हैं। उधर वझे के आरोप के बाद मंत्री अनिल परब ने मीडिया के सामने कहा, मेरे खिलाफ लगाए गए सभी आरोप झूठे हैं, उसे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। भाजपा को पहले से ही पता था कि सचिन वझे आज एक पत्र देने वाले हैं, इसलिए वह तीसरा विकेट लेंगे जैसी बातें कर रहे थे। नगर निगम के ठेकेदार से मेरा कोई परिचय नहीं है। सचिन वझे ने पहले मेरा नाम क्यों नहीं लिया, ये साबित करता है कि वह सरकार को बदनाम करना चाहता है। मैं इस मामले में किसी भी जांच और नार्को टेस्ट के लिए तैयार हूं।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।